जिस देश, समाज और जाति से हम जीवन भर लेते रहते हैं, उसी की सेवा और ऋण को चुकाने का अवसर है वानप्रस्थ। Ptshriramsharmaacharya. पुस्तक का नाम वानप्रस्थ संस्कार विवेचन। हिंदू धर्म में जीवन के चार प्रमुख भाग किए गए हैं: ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। पहले दो भाग भौतिक जीवन को समर्थ बनाने के लिए और वानप्रस्थ संन्यास के रूप में आधा जीवन परमार्थ प्रयोजन के लिए निश्चित किया गया था। इस परंपरा को आज फिर से जीवित रखने की आवश्यकता है। इस प्रक्रिया को गृहस्थ में रहते हुए भी अपनाया जा सकता है। मनःस्थिति, परिस्थिति और स्थानीय आवश्यकता को देखते हुए अपने समय दान का क्रम तथा स्वरूप निर्धारित किया जा सकता है। प्रस्तुत पुस्तक समाज और राष्ट्र के लिए वानप्रस्थ की महत्ता और भूमिका का विवेचन करती है, क्योंकि उपार्जन तथा पारिवारिक उत्तरदायित्व को निभाते हुए यह प्रयास अवश्य करना चाहिए कि आत्मकल्याण और लोक कल्याण के लिए अपना अधिक से अधिक समय नियोजित किया जा सके। पुस्तक के कुछ सद्वाक्य। सौभाग्य का सीधा अर्थ है सदुपयोग का निर्धारण और उसे पूरा कर दिखाने का कौशल। लोभ और मोह की खाई समुद्र जितनी गहरी है, उसे पाटने के लिए इंद्र जैसी प्रतिभा और कुबेर जितनी संपदा भी कम पड़ती है। एक दूसरे को ठगने की प्रवृत्ति ने समूचा वातावरण ही नैतिक प्रदूषण से भर दिया है। विधा प्राप्त करना इसलिए भी आवश्यक है कि चेतना को सुसंस्कृत बनाने में उसकी अनिवार्य आवश्यकता है। सत्प्रवृत्तियों के संवर्धन में नियोजित किया गया अंशदान भी किसी उच्च स्तरीय उपासना से कम नहीं है। पुस्तक के मुख्य बिंदु: जीवन संपदा का दुरुपयोग, शिक्षा ही नहीं विद्या भी, सद्ज्ञान संपदा का अभाव, सरल किंतु अति प्रभावी कार्य पद्धति, अनुकरणीय आदर्श हमें ही प्रस्तुत करना है।